जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज रिपब्लिक डे हैं और आज हम अपने भारत में 2018 को 69 वा गरतन दिवस इलब्रेट कर रहे हैं हर स्कूल हर कॉलेज में बना रहे हैं और जैसा कि हम सभी जानते हैं कि हमारे देश का संग्विदान 26 जुनरी 1950 को ही लागू हो चुका था और उसी दिन हम पूरी तरह से आजाद हुए थे इसलिए उसी आजादी की खुशी में हम ये दिन और हर साल अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है आपके पास है, देश के हर नागरीत के पास है. जो आजादी होगे होटा है. इसी आजादी की वजह से हम अपना राजनेता चुन सकते हैं. अपने आजनेता चुनने का हमें अधिकार है और एक सही नेता हम अपने डेश में लाएएноз इस दिन का actual मतलब नहीं है हमारे कुछ महान से नानियों की वज़े से आज हमारा देश पूरी तरह से आजाद है और हम जो चैन की सास ले पा रहे हैं ये उनकी बलिदान की वज़े से हैं उनकी कड़ी मेनत की वज़े से हैं तो फ्रैंस मैं उन महान निताओं का नाम लेना चा जिनके बारे में हमें कुछ बताने की जुरूत तो नहीं है बच्चा बच्चा वाकिफ है उनके नाम लेकर उन्हें बर्नवन करना चाहती हूं महात्मा गांदी जिनके बारे में हमें कुछ बताने की जुरूत तो नहीं है बच्चा बच्चा वाकिफ है उनसे उनके नाम से चंसेखर आजाद लाला लाचपत राय बला भाई पटेल लाल बहादूर शास्त्री इन महान निताओं ने कई वरसों तक बिटी सरकार का आए हमें कभीन के बल्दान को भूलना चाहिए एंड जब भी कोई महान कारिक्रम हो रहा है महान उत्सा हो रहा है तो फैंस आप उन्हें दिल से एक बार नमन कीजिए और एक बार नयाद कीजिए जिसकी वजह से आज हम चैन की सास ले रहे हैं आज हम खुरी तरह से साम को टाइम मिलें तो कहीं गुमने भी जाए है सो बाइट अकर मेरा वीडियो पसंद आता तो यार प्लीज लाइक करो और सुस्क्राइब तो करो नो सुस्क्राइब बढ़ने रहे फटा फटना मुझे थोड़ी से एक्साइटमेंट हो रही है कि थोड़ी से जल्दी से 1000 ह बाउजन हो जाए तो थोड़ी सी मजा आ जाए भारत माता की जै बने मातरम बने मातरम बने मातरम विसे बेरी वेरी है पर बीडे फ्रेंड्स आप भी टारा लगात रहे हैं मेरे साथ में और उन्हें बिल्कुल दिल से आद किजिए और आस साम को नहीं गुमने जरूर